Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to ready for study. आज हम क्लास टेंथ के सोशल साइंस यानी कि एसएसटी की वर्कशीट करने जा रहे हैं। ये आपकी SST Worksheet 80 है और इसकी डेट है 4 फरवरी 2022। ठीक है, तो आपको पता है हम आपकी हिस्ट्री की बुक का चैप्टर नंबर 3 पढ़ रहे हैं टेंथ वाले बच्चों, नेशनलिज्म इन इंडिया। तो उसका हमने ऑलमोस्ट काफ़ी सारा पोर्शन कवर कर लिया है, है ना। तो कल मैंने आपको क्या बताया था, कल मैंने आपको आइकन्स के बारे में बताया था कि कैसे भारत माता जो है उनका इस्तेमाल किया गया नेशनलिज्म की एक फीलिंग को एक्सप्रेस करने के लिए। ठीक है, बहुत ही वाइडली यूज़ जो है भारत माता की इमेज का किया गया। तो the sense of collective belonging को टॉपिक को हम आगे कंटिन्यू करते हुए आज पढ़ेंगे इंडियन फॉकलोर, यानी कि जो फॉक सॉन्ग्स वगैरह थे उसको कैसे नेशनलिज्म से जोड़कर देखा गया। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि नेशनलिस्ट जो थे उन्होंने सोचा कि जो लंबे समय से फॉक टेल्स वगैरह जो गाई जाती रही हैं हमारे साधु संतों के द्वारा, अब उन्हें क्या करना चाहिए, रिकॉर्ड करना चाहिए। ठीक है, फॉक सॉन्ग्स को, लेजेंड्स को जो है वो हमें एक जगह लिखना चाहिए ताकि जो है हम अपने कल्चर को प्रिजर्व करके रख सकें। These tales they believed a grave true picture of the Indian culture and traditional culture that had been corrupted and damages by the outside force. क्योंकि नेशनलिस्ट को लगता था कि ये जो टेल्स है ना, फॉक टेल्स, ये हमारा कल्चर है, ठीक है, और हमें इसे प्रिजर्व करके रखना चाहिए, क्योंकि क्या हो रहा है ना कि बाहर के जो आउटसाइडर्स फोर्सेस हैं, यानी कि आपके वेस्टर्न कल्चर हैं, इन्होंने हमारे ट्रेडिशनल कल्चर को क्या कर दिया है, डैमेज कर दिया है। It was essential to preserve this folk tradition in order to discover one national identity. उन्हें लगा कि हमारे को अपने इस ट्रेडिशन को बचा कर रखना चाहिए ताकि हम अपने नेशनल आइडेंटिटी को, यानी कि राष्ट्र की पहचान को संजो कर रख सकें। In Bengal Rabindranath Tagore began to collecting ballads, nursery rhymes and myths. इन्होंने जो है इन सब चीज़ों को लिखना स्टार्ट कर दिया। बहुत बड़े राइटर्स थे, ठीक है, और पोएट भी थे। इन्होंने बहुत सारे गाने लिखे। इवन जो हमारे देश का राष्ट्रगीत जो है, सॉरी राष्ट्रगान जो है, जनगण मन जो हम गाते हैं, वो भी आपका रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। आपको एक और मैं आपको फैक्ट बताऊं तो जो बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है ना, वो भी रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। अमार पार अमार प्यारा बांग्लादेश ऐसे करके कुछ है, तो वो भी रविंद्रनाथ टैगोर ने ही लिखा है, ठीक है। तो ये जो है फिर मद्रास में भी ये चीज़ें स्टार्ट होती हैं। मद्रास में नतेशा शास्त्री जो हैं, इन्होंने जो अपनी बुक पब्लिश करी, तमिल लैंग्वेज में उनकी बुक है, बुक का नाम है the folklore of the southern India. इसमें इन्होंने क्या है, इन्होंने भी फॉक टेल्स लिखी। He believe that folklore was national literature, जो जो है नेशनल लिटरेचर है। It was most trustworthy manifestation of the people real thought and the characteristics. ठीक है, अब हम देखते हैं कि आइकन्स एंड, एंड सिंबल जो थे उनका कैसे इस्तेमाल हो रहा था, कौन कौन से आइकन और सिंबल जो है वो यूज में लाए जा रहे थे। With the development of the national movement, nationalist leader become more and more aware of icon. जैसे जैसे हमारे देश का जो स्वतंत्रता आंदोलन जो है, यानी कि इंडिपेंडेंस के लिए जो मूवमेंट स्टार्ट हो रहे थे, उसमें अवेयरनेस लाने के लिए आइकन्स का और सिंबल का इस्तेमाल किया हमारे नेशनल लीडर ने। ठीक है, अब देखो जब जब स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, मैंने आपको कल बताया था कि 1905 में जब हम बंगाल को, बंगाल का पार्टीशन कर रहे थे लॉर्ड कर्जन, तो जो बंगाल के लोग हैं उन लोगों ने स्वदेशी मूवमेंट को लॉन्च किया था, ठीक है। तो उस दौरान इनका जो सिंबल था वो था tree colour flag, three colour flag था, जिसका जो red green and yellow colour का था, ठीक है। मैं उसकी इमेज भी लेकर आई हूँ आपके लिए, देखो मैं आपको दिखाती हूँ। स्वदेशी मूवमेंट का फ्लैग जो है वो कुछ ऐसा था। ओ हो शिट, आगे की जो थोड़ी फोटो आपकी वो कट गई है, ठीक है, तो मैं अनफॉर्चुनेटली आपको पूरा नहीं दिखा पाऊंगी। ये पूरा रेड पोर्शन है, ठीक है। और जो सन है ना, ये सन है और ये सितारा है। जो सन जो है वो हिंदुओं का प्रतीक है, ठीक है। और जो आपका ये सितारा है, ये मतलब चांद जो है, ये किसका प्रतीक है? मुस्लिम का प्रतीक है, ठीक है, मुस्लिम कल्चर से रिलेटेड है। तो इसलिए उन्होंने हि-, इन, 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 हिंदू और मुस्लिम दोनों को जोड़ने की कोशिश करी। तो ये जो है वंदे मातरम क्या है, उनका स्वदेशी मूवमेंट का फ्लैग है आपका, ठीक है बच्चे। चलो आगे देखते हैं। तो ये हो गया आपका फ्लैग, ठीक है। Um, it, it had eight lotus, इसमें आठ लोटस थे, representing eight province of British India. British India का भी, ब्रिटिश इंडिया में पूरी की पूरी जो आठ प्रोविंस थे, ये उन जो आपके वो लोटस के फ्लावर थे वो उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे। एंड the, uh, moon जो है वो represent Hindus and the Muslims, Hindu और जो मतलब सन और मून है वो हिंदू मुस्लिम की यूनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे थे, ठीक है। By the nineteen, nineteen twenty one Gandhi ji जो हैं इन्होंने भी अपना एक नया फ्लैग जो है डिज़ाइन किया, स्वराज फ्लैग, ठीक है। अब स्वराज फ्लैग को उन्होंने किससे जोड़ के देखा? स्वदेशी से जोड़ कर देखा। और स्वदेशी में क्या होता है कि भाई अपने देश का बना हुआ कपड़ा पहनना, और कपड़ा कहाँ से बनता था? चरखे से बनता था। तो गांधी जी ने ये वाला फ्लैग लेकर आए जिसमें उन्होंने चरखे को भी बनाया, ठीक है। तो ये भी एक ट्री कलर फ्लैग ही था, बट इसमें बीच में क्या बना हुआ था? इसमें बीच में चरखा बना हुआ था, ठीक है। It was a tree colour and had a spinning wheel, इसमें स्पिनिंग व्हील बना हुआ था, चरखा जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो है गांधी जी के आइडियोलॉजी को रिप्रेजेंट कर रहा था, सेल्फ हेल्प को रिप्रेजेंट कर रहा था। Carrying the flag, holding it aloft during marches become a symbol of defence. अब जब भी लोग कोई भी रैली निकालते थे, मार्च करते थे, तो अपने हाथ में फ्लैग पकड़ा करते थे, तो ये उनके डिफेंस का सिंबल हुआ करता था, ठीक है। हिस्ट्री हमारी देखते हैं कुछ तो। Another means of creating feeling of nationalism, nationalism की फीलिंग को क्रिएट करने के लिए और कौन-कौन से सिंबल्स थे? Was represented reinterpretation of history. The British saw Indians as backward and primitive. बेटे को ब्रिटिश लोग जो थे वो हमको क्या सोचते थे कि हम तो बैकवर्ड हैं, पिछड़े हैं, प्रिमिटिव मतलब आदिवासियों की तरह हैं, है ना, इनकेपेबल, किसी भी चीज़ को करने के लायक हैं ही नहीं कि हम अपने ऊपर गवर्न कर सकें, मतलब अपने शासन चला सकें। उनको लगता था कि भारत के लोगों को हमने आज़ाद छोड़े तो ये अपने यहाँ पर शासन नहीं चला पाएंगे, ठीक है। And response, Indian began looking into a past to discover India's great achievement. तब जाके भारत के लोगों ने क्या करा, उन्होंने अपने हिस्ट्री को पढ़ना शुरू किया और उन्होंने देखा कि कैसे भारत में भी बहुत बड़े बड़े ग्रेट अचीवमेंट थे। अशोका का किंगडम जो था वो कितना पुराना था, ठीक है। They wrote about the glorious development in the ancient time and art and architecture, science and mathematics, religion and culture, law and philosophy, craft and trade had flourished. उन्होंने अपने देश के साइंस को, कल्चर को, मैथमेटिक्स को, रिलीजन को, और लॉ को, फिलोसफी को, सबको बहुत ही अच्छे से जो है तारीफ करके दिखाया, बताया कि हमारा देश कितना ज़्यादा रिच है अपने कल्चर में, ठीक है। The glorious time in the view in their view was followed by the history of decline. वो कहता है कि हमारा जो भारत था, इंडियंस लोगों ने बोला कि जो हमारा भारत था वो एक काफ़ी डेवलप कंट्री हुआ करता था, वो तो जब तुम लोगों ने, तुम ब्रिटिश लोगों ने हमारे ऊपर कॉलोनाइज किया हमारे स्टेट को, तब हमारा डिक्लाइन हुआ है, अदरवाइज हमारा जो पास्ट है वो हमेशा से ग्लोरियस रहा है, ठीक है। These nationalist histori- histories urged the readers to take pride in India's great achievement in the past and struggle to change the mis miserable condition of the India under the British rule. तो उन्होंने अपने हिस्ट्री का सहारा लिया ये बताने के लिए कि हमारा पास्ट पहले भी बहुत ग्लोरियस था और ब्रिटिशर्स के आने के बाद हमारी जो कंडीशन है वो बहुत ही मिजरेबल हुई है। तो हम इंडियंस को क्या करना है, इन ब्रिटिश लोगों को अपने देश से बाहर निकालना है और फिर से अपना जो प्रेजेंट है उसको भी ग्लोरियस बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके जो दो क्वेश्चन दिए हुए हैं उनके आंसर देखिए, देख लेते हैं। इस पहले तो इस पेपर का इस मतलब इसका इस स्लाइड का क्या लेना है आपको, स्क्रीनशॉट लेना है क्योंकि आपको काम करना है। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो पढ़ते हैं क्वेश्चंस को। How did the idea of nationalism develop through the movement to revive the Indian folklore. Indian folklore जो है उसने कैसे नेशनलिस्ट के नेशनलिज्म के आइडिया को डेवलप किया, तो पूरा आपको वही लिख देना है कि नाइनटीन सेंचुरी में इंडियन नेशनलिस्ट जो है उन्होंने उन्होंने फॉक टेल्स को रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया जो कि बार्ड्स के द्वारा जो है गाई जाती थी, है ना। और विलेज के जो विलेज के जो टूरर्स थे ना, जो मतलब एक जगह से दूसरी जगह घूमने आया करते थे, उन्होंने उन फॉक सॉन्ग्स को जो है गैदर किया था। तो अब इनको एक जगह रिकॉर्ड किया जाने लगा, ठीक है। This was done to promote the traditional culture. अब ये सब कुछ क्यों किया गया, ताकि हम अपने देश के ट्रेडिशनल कल्चर कल्चर को जो है बचा सकें, जो कि वेस्टर्न कल्चर के फोर्स में आने के बाद ख़राब होता जा रहा है, करप्ट होता जा रहा है, ठीक है। It was and in it was and it was is essential to preserve, ये एंड नहीं है, it was essential to preserve the folk tradition in India in order to discovering a person's national identity. अपने देश की पहचान को बनाए रखने के लिए, खोजने के लिए हमारे को अपने पास्ट को जानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए उन्होंने फोकलोर्स को, फोकटेल्स को जो है रिकॉर्ड करना शुरू करा, ठीक है। आइकन्स और सिंबल जो थे कैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए थे इंडियन नेशनलिज्म मूवमेंट में, ठीक है, ठीक है। तो नेशनलिज्म को बनाने में कैसे इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, तो हम देखते हैं स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पे बंगाल में एक ट्री कलर का इस्तेमाल होता है। गांधी जी 1921 में अपना स्वराज फ्लैग का इस्तेमाल करते हैं। और फिर हम देखते हैं कि जब भी हम कभी किसी मार्च में या रैली में जाते थे तो अपने साथ क्या लेके चलते थे, फ्लैग लेकर चलते थे, क्योंकि it was the sense of collective belonging and the defence, ठीक है। तो बस आपकी जो आज की वर्कशीट थी वो यही थी। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है इसे अपने दोस्तों के साथ और क्लास ग्रुप में शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा। और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे को ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि आपको डेली ऐसे अपडेट मिलते रहें, क्योंकि मैं आपके क्लास की नाइन्थ और टेंथ के बच्चों मैं डेली आपकी क्लासेस की worksheet Hindi medium English medium दोनों बनाती हूँ, ठीक है।
और एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगी, आप चाहें तो मेरे से मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम का इंस्टाग्राम पेज का नाम सेम वही रेडी फॉर स्टडी है, तो जाइए मुझे वहाँ फॉलो कीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.